नमस्कार, dtv bharat में आपका स्वागत है। मैं हूं पूजा वर्मा। अगर आप दुर्गा पूजा में पंडालों में घूमने जाने वाले हैं तो ये जानकारी आपके लिए ज़रूरी हो सकती है। जी हाँ, दरअसल दुर्गा पूजा में लगने वाली भीड़ को देखते हुए प्रशासन की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है और कई रूटों को बदल दिया गया है। कल से लेकर दसवीं तक के लिए ये तमाम रूटों को बदला गया है और क्या वो ख़ास रूट हैं जिन्हें बदल दिया गया है ताकि किसी तरीके की ट्रैफिक की समस्या ना हो, भीड़ ना लगे, इसको लेकर के प्रशासन ने एक बड़ी जिम्मेदारी जो है वो उठाई है। दरअसल आपको ये भी बता दें कि इसके साथ कई रूटों में बदलाव हुए हैं और बेली रोड से लोग सीधे डाक बंगला नहीं आ सकेंगे। स्टेशन से गांधी मैदान और कंकड़बाग जाने के लिए एग्जीबिशन रोड की तरफ से जाने की व्यवस्था की गई है। दरअसल कल सप्तमी से लेकर दसवीं तक पटना के शहरी इलाकों में भारी वाहनों का प्रवेश बंद कर दिया गया है और कई रूटों के रास्ते बदल दिए गए हैं। यानी कि अगर बात करें पटना के ट्रैफिक की, तो ट्रैफिक की समस्या काफ़ी ज़्यादा होती है और लोगों को उसकी वजह से बेहद परेशानी होती है। अक्सर ये देखने को मिलता है कि दुर्गा पूजा में पंडाल में जो लोग घूमने के लिए आते हैं वहाँ पर उन्हें ट्रैफिक की समस्याएं झेलनी पड़ती है, गाड़ियों की लंबी लंबी कतार लग जाती है। इसी को लेकर प्रशासन ने एक अहम बैठक की है और बैठक के बाद ये फैसला लिया गया है। फैसला में ये साफ तौर पर बता दें आपको कि कई अहम रूटों को बदल दिया गया है। दरअसल डाक बंगला चौराहा की अगर हम बात करें तो हर बार जब भी पंडाल लगाए जाते थे वहां पर भीड़ की समस्या देखी जाती थी, लोगों को खासा परेशानी होती थी। ऐसे में प्रशासन ने रूट को बदल दिया है। और अगर बात करें तो दो साल से पंडाल नहीं लग रहे थे। दरअसल कोरोना की जो स्थिति थी, जो भयावह स्थिति थी, उसकी वजह से लोग जो थे वो घरों में बंद थे और तीज त्यौहार जो है नहीं मना पा रहे थे। लेकिन इस बार खुशी की बात यह है कि पंडाल लग रहे हैं और लोगों को घूमने का भी मौका मिलेगा। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि इस बीच कोरोना को नहीं भूलना है और तमाम एहतियात बरतने हैं। लेकिन अगर रूटों की बात करें तो आपको अब बेली रोड जाने के लिए रास्ते बदल दिए गए हैं, बोरिंग रोड जाने के लिए भी रास्ते बदले गए हैं। वहीं अगर बात करें तो स्टेशन रोड के भी रास्ते जो हैं वो बदले गए हैं। तो ऐसे में कई प्रमुख चौक चौराहे हैं जिन्हें बदल दिया गया है और यातायात की वजह से किसी तरीके की ट्रैफिक जाम ना हो, बाधा ना उत्पन्न हो, इसके लिए प्रशासन ने ये कड़े कदम उठाए हैं और इस तरीके की व्यवस्था भी की गई है। साथ ही साथ एक अहम बात जो dtv bharat अपने तमाम दर्शकों से अपील करना चाहेगा, आप बेशक मेला घूमिए, बेशक आप दुर्गा पूजा में माता के दर्शन कीजिए, लेकिन ये बिल्कुल मत भूलिए कि कोरोना अभी ख़त्म नहीं हुआ है, ये हमारे बीच है। ऐसे में आपको वो तमाम एहतियात बरतने हैं जो सरकार के द्वारा जारी किए गए हैं, जो सरकार ने आप सभी जनता के लिए निर्धारित किए हैं। आप सभी को दुर्गा पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं और इस बीच dtv bharat की ये अपील को भी याद रखिएगा। इस खबर में इतना ही, नमस्कार।